अस्सलाम वालेकुम, Salim Khan from Jinnah Group LDA City Lahore. मेरा contact number plus nine two three two two nine four seven two eight one two है। आप मुझसे LDA CITY से रिगार्डिंग क्यूरीज़ को क्लियर करने के लिए राब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा LDA CITY में जिन्ना सेक्टर और इकबाल सेक्टर में रेजिडेंशियल प्लॉट और रेजिडेंशियल फ़ाइल की सेलिंग परचेजिंग के हवाले से राब्ता कर सकते हैं और जिन्ना सेक्टर में जो अभी कमर्शियल चल रहा है उसमें अगर आप सेलिंग या परचेजिंग करना चाह रहे हैं तो इसके हवाले से भी राब्ता कर सकते हैं। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो का मकसद आपको LDA CITY का जो जिन्ना सेक्टर है उसके बारे में अपडेट देना है। पर्टिकुलरली जो एफ़ और जे ब्लॉक हैं जो कि पाँच मरला की कैटेगरी में है उनके बारे में अपडेट देना है। अभी जो मेरी करंट लोकेशन है उसके बारे में आपको बताता चलूँ कि जैसे ही हम पाँच नंबर स्टॉप से केनाल रोड के थ्रू LDA CITY के अंदर इंटर होते हैं तो तकरीबन एक किलोमीटर का डिस्टेंस हम जब कवर करते हैं तो LDA CITY का जो जिन्ना सेक्टर का एरिया में हमारे लेफ़्ट साइड पे वहाँ पे एक 200 फीट का चिनाब रोड आता है। उससे जैसे ही हम इंटर होते हैं LDA CITY के जिन्ना सेक्टर में तो स्टार्ट में हमें हमारे राइट साइड पे जी वन ब्लॉक और लेफ़्ट साइड पे सी ब्लॉक और इसी तरह थोड़ा सा और मज़ीद आके आते हैं हम तो एच ब्लॉक हमारे राइट साइड पे मिलता है और आ, उसी के लेफ़्ट साइड पे हमें ई ब्लॉक देखने को मिलता है। मज़ीद थोड़ा सा और आगे आते हैं तो हमें एक राउंड अबाउट देखने को मिलता है, आप मैप पे स्क्रीन पे देख भी सकते हैं। और राउंड अबाउट के थोड़ा सा मज़ीद आगे आते हैं तो हमारे राइट साइड पे जे ब्लॉक आ जाता है और लेफ़्ट साइड पे एफ़ ब्लॉक आ जाता है। आज की इस वीडियो का मकसद आपको एफ़ और जे ब्लॉक्स जो हैं जो कि पाँच मरला की कटिंग में, इनके बारे में ही मालूमात शेयर करना है। इनमें जो मेन जो पॉइंट्स हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा हूँ उसमें सबसे पहले लैंड एक्विजिशन के जो मामला आते हैं एफ़ और जे ब्लॉक में, उसके साथ जो इसमें जो अभी तक Development का काम हुआ पड़ा है उसके बारे में डिस्कस करना है। और साथ ही इसमें जो इलेक्ट्रिफिकेशन के हवाले से अभी पॉजिटिव न्यूज़ आई है, अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी का जो इसमें काम होना है उसके हवाले से मालूमात शेयर करना है। और आखिर में मैं आपको जो एफ़ और जे ब्लॉक्स में जो जर्नल रेट्स हैं और इसके अलावा जब हम मेन रोड ये 200 फीट का चनाब रोड है इसके ऊपर रेट्स और जो 150 फीट का नीलम रोड है उसके ऊपर जो प्लॉट्स आ रहे हैं एफ़ और जे ब्लॉक में वहाँ पे क्या रेट अभी जो मार्केट में चल रहे हैं उसके हवाले से मालूमात शेयर करना है। सबसे पहले मैं जो है आपको एफ़ और जे ब्लॉक में जो लैंड एक्विजिशन के मामलात हैं उनके बारे में डिस्कस करता चलूँ। एफ़ ब्लॉक में अगर हम जाते हैं तो इसमें तकरीबन जो है 80 टू 85 परसेंट लैंड एलडीए के पास जा चुकी है और तकरीबन कोई 15 टू 20 परसेंट लैंड अभी ऐसी है जो एक्वायर होने वाली है। और एफ़ ब्लॉक के एरिया में जो लैंड एक्वायर होने वाली है वो सारी की सारी ग्रीन फील्ड है, यहाँ पे कोई ऐसा लिटिगेशन का इशू नहीं है, घर वगैरह का कोई मामला नहीं है जो घर बने हुए हैं या उनको गिराना पड़ेगा एलडीए को, सिर्फ उन्होंने ग्रीन फील्ड को ही एक्वायर करना है और जैसे ही वो लैंड एक्वायर करेंगे वहाँ पे वो Development का काम कर सकेंगे। इसी तरह जे ब्लॉक में अगर हम जाते हैं तो जे ब्लॉक में तकरीबन जो है सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव का जो एरिया है उस पर काम हुआ पड़ा है ऑलरेडी Development का, कारपेटेड रोड बने हुए हैं, जबकि तकरीबन जो है forty to forty five percent area भी ऐसा है जो अभी एलडीए ने एक्वायर करना है, एलडीए ने उसकी ज़मीन जो है लेना है। अब इसमें जे ब्लॉक में अगर हम जाते हैं तो इसमें दो तीन जगह ऐसी हैं जहाँ पे घर बने हुए हैं। हम जैसे ही राउंड अबाउट से गुजरते हैं तो स्क्रीन पर भी आप जो है ये वीडियो क्लिप देख रहे हैं, इसमें आपको क्लियर हो रहा होगा कि राउंड अबाउट के साथ ही कुछ एरिया ऐसा है जहाँ पे अभी घर बने हुए हैं, हवेली बनी हुई है। इसमें कुछ लिटिगेशन का इशू आने वाले वक्त में हो सकता है। बाकी इसके अलावा अगर हम थोड़ा सा और 200 फीट रोड पे आगे की तरफ जाते हैं राउंड अबाउट से, तो 75 फीट रोड है। इस एरिया में अभी कुछ ग्रीन फील्ड है जो कि अभी क्लियर होने वाली है। ये ग्रीन फील्ड का ऐसा इशू नहीं है क्योंकि ये एलडीए के पास जो है बहुत जल्द एक्वायर हो जाएगी। मसला इस जो लैंड लैंड लिटिगेशन में आ रही है उसका आ सकता है, लेकिन होपफुली ये भी जल्दी एक्वायर करके यहाँ पे Development का काम जो है एफ और जे ब्लॉक दोनों में ही जल्दी कंप्लीट कर लिया जाएगा। नेक्स्ट इसमें Development स्टेटस की अगर बात करें तो मैंने अब अभी आपके साथ जो शेयर की हैं मालूमात, उनके मुताबिक जो है तकरीबन एफ ब्लॉक में 80 टू 85% Development का काम हुआ पड़ा है। आप जो है वीडियो में देख भी सकते हैं कि रोड कारपेटेड आपको नज़र आ रहे हैं एफ ब्लॉक में। सेकेंडली इसमें जो बात डिस्कस करने वाली वो Development का स्टेटस है। इसमें Development के स्टेटस को अगर देखें तो एफ ब्लॉक में तकरीबन 80 टू 85% काम कंप्लीट हो चुका हुआ है। जितने भी एरिया में अभी तक काम हुआ है वहाँ पे टोटल जो है कारपेटेड रोड बन चुके हुए हैं। इवन जो रोड के साइड पे मार्केशन होती है ब्रिक्स के ऊपर वो भी हो चुकी हुई है। इसी तरह जो जे ब्लॉक है वहाँ पे भी तकरीबन कुछ 65% की सराउंडिंग में काम कंप्लीट हो चुका हुआ है। और यहाँ पे भी एफ वाली सूरत हाल है, जो काम कंप्लीट हुआ है वहाँ पे जो है कारपेटेड रोड हमें मिलेंगे और जो ब्रिक्स के ऊपर जो मार्केशन का काम है वो भी कंप्लीट हो चुका हुआ है। थर्ड पॉइंट इसमें जो मैं डिस्कस करना चाह रहा हूँ वो इलेक्ट्रिफिकेशन के हवाले से। इलेक्ट्रिफिकेशन के हवाले से इसमें तकरीबन दो से तीन हफ्ते पहले पॉजिटिव न्यूज़ आई थी कि इसमें जो है एलडीए ने टेंडर्स जो हैं वो जारी कर दिए हुए हैं। इलेक्ट्रिफिकेशन के हवाले से जो दो से तीन हफ्ते पहले इसमें न्यूज़ आई है, LDA CITY का जो जिन्ना सेक्टर है उसमें C block, E block, D block और एफ और जे ब्लॉक हैं। एफ और जे ब्लॉक की अगर बात करें तो एफ और जे ब्लॉक पैकेज थ्री में इंक्लूड हैं और जो इसके लिए रकम मुख्तस की गई है एलडीए की तरफ से वो बानवे करोड़ पंद्रह लाख रुपए टेंडर इसका दिया गया है एसकेबी कंपनी को। और यहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि एसकेबी कंपनी जो जिसने यहाँ पे अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी का काम करना है उन्होंने अपने कंटेनर्स रख दिए हुए हैं और होपफुली जो है इसमें टू टू थ्री वीक्स में इलेक्ट्रिफिकेशन का जो अंडरग्राउंड होनी है उसका काम शुरू हो जाएगा। लास्ट में हम जो है जो जिन्ना सेक्टर के एफ़ और जे ब्लॉक का एरिया है इसमें अगर हम रेट्स का डिस्कस करें कि इसमें जो एफ़ ब्लॉक में क्या रेट्स चल रहे हैं और जे ब्लॉक में क्या रेट्स चल रहे हैं, तो एफ़ ब्लॉक के एरिया में अगर हम जाते हैं तो एफ़ ब्लॉक में हमें जो रेट मिलते हैं वो तकरीबन अट्ठाईस से तीस लाख की ब्रैकेट में मिलते हैं। और इसी तरह अगर जे ब्लॉक में जनरल कैटेगरी के प्लॉट में जाते हैं हम तो वहाँ पर हमें कोई बाईस से तीस लाख की सराउंडिंग में प्लॉट मिलता है। ये दोनों ब्लॉक्स ऐसे हैं जो कि 200 फीट चनाब जो रोड है उसके साथ भी कनेक्ट हैं और इसके साथ साथ जो नीलम रोड है जो कि इन फ्यूचर जाके फिरोज़पुर रोड के साथ कनेक्ट होना उसकी भी इनको डायरेक्ट एक्सेस मिलती है। अगर हम डेढ़ सौ फीट नीलम रोड के ऊपर जो प्लॉट्स आ रहे हैं एफ़ और जे ब्लॉक में उनकी डिस्कस करें कि उनमें क्या रेट चल रहा है तो उनमें तकरीबन जो है 65 से 75 की ब्रैकेट में रेट चल रहा है इस वक्त में। और अगर हम 200 फीट चनाब रोड की बात करें जिसकी कनेक्टिविटी इकबाल सेक्टर से होती हुई Lahore रिंग रोड के साथ होनी है इन फ्यूचर, तो इसमें जो है दो सौ फीट चिनाब रोड जो है इस पर हमें तकरीबन कुछ सेवेंटी से एट्टी की ब्रैकेट में जो है प्लॉट्स का रेट मिलेगा। अब पाँच मरला की कटिंग में अगर हम बाइंग करना चाह रहे हैं इस वक्त, तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त में एफ़ और जे ब्लॉक में हम जो है अगर परचेजिंग करते हैं तो सबसे बेस्ट टाइम है, क्योंकि एफ़ और जे ब्लॉक में जो लिटिगेशन के इश्यूज़ हैं, मतलब जो लैंड एक्वायर होनी है उसके मामलात के ऊपर भी काम हो रहा है, साथ में साथ जो अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी है उसका भी काम इसमें इंशाल्लाह जल्द शुरू होने वाला है। तो इसमें जो है तमाम जो एक्टिविटीज़ हैं जो पोजेशन की तरफ इन ब्लॉक्स को लेके जा रही हैं उनके ऊपर काम हो रहा है और होप की जा रही है कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में तकरीबन कोई छः से आठ माह के वक्त में इन आ, जो ब्लॉक्स में जो है पोजेशन की अनाउंसमेंट एलडीए की तरफ से कर दी जाएगी। अब अगर इस वक्त में हम इन्वेस्टमेंट करते हैं एफ़ और जे ब्लॉक में पाँच मरला की कैटेगरी में, तो मैं समझता हूँ कि ये बेस्ट टाइम है इस वक्त इन्वेस्टमेंट का। और साथ ही अगर हम डेढ़ सौ और दो सौ फीट का जो रोड है जहाँ पे ये पाँच मरला के प्लॉट आ रहे हैं एफ़ और जे ब्लॉक में, यहाँ पे अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये जो है इस वक्त में हम अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आने वाले वक्त में पोजेशन की अनाउंसमेंट तक जो है हमें अच्छा खासा गेन इनमें प्लॉट्स में देखने को मिल सकता है। आप अगर LDA CITY के जो जिन्ना सेक्टर में, पूरे जिन्ना सेक्टर में, इकबाल सेक्टर में प्लॉट्स या फाइल्स की परचेजिंग या सेलिंग करना चाह रहे हैं उस हवाले से भी राब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा पर्टिकुलरली एफ़ और जे ब्लॉक में पाँच मरला की कटिंग में डेढ़ सौ फीट पे बाइंग करना चाह रहे हैं या सेलिंग करना चाह रहे हैं, इसके अलावा जो दो सौ फीट का रोड है इसमें बाइंग या सेलिंग करना चाह रहे हैं तो मेरे से आप राब्ता कर सकते हैं। मेरा contact number plus nine two three two two nine four seven two eight one two है। मज़ीद LDA CITY से रिगार्डिंग क्यूरीज़ को क्लियर करने के लिए और LDA CITY से रिलेटेड अपडेट्स हासिल करने के लिए आप हमारे जिन्ना ग्रुप का जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें।